एक्जिट पोल आपने देखा होगा बीजेपी की सरकार एक बार फिर से बनती हुई नजर आ रही है जिस तरह का एक्जिट पोल निकल कर सामने आया है ये एक साइंटिफिक सर्वे है जो कि कई हजार लोगों पर क्या गया इस पर आपका रियक्शन क्या है सर्व पृत्व मैं न्यूज 18 को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूं और मैं यह कहना चाहती हूं कि इसमें किसी प्रकार की अतिश योगती नहीं है किसी प्रकार का मुझे सप्राइज एलिमेंट नहीं लग रहा है क्योंकि आदर्णियों प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी सबके दिलों पर जो है मुझे लगता है कि एक तरह से चाप छोड़ चुके हैं और तिबारा प्रधान मंत्री में तो डेवन जिस दिन इलेक्शन घोशेत हुआ है उस दिन हमारी पार्टी का संकल्प तो है ही परन्तु अपढ़ना यादव ने विशेशकर सभी चैनलों से यहां कहा था कि तिबारा प्रधान मंत्री के रूप में मेरा यहां संकल्प है सभी सब्सक्राइब को दिख दिख्या और को पूरा दिखेगा अमें जी और आप लोगों के लिए मैं बहुत रदाएसे साधुबाद करती हूं कि और सप्धांटी जो किया है कि उस सוास है हमारे प्रदान में शामिल हुई थी उस वाक्त हमने देखा कि समाजवारी पार्टी के कारे करता हो या फिर नेता हो उनकी तरफ से कई बाते भी कही गई थी सवाल भी उठाए गए लेकिन अब आप बीजेपी में हैं अब लोकसभा का इलेक्शन है चार तारी को नतीजे आ जाएंगे उसके लिए साथ में अपड़ना यादव खुद को पार्टी में कहा देखती है i house panel कि हमारी पार्टी में सबकुछ जो है सर्वोच जो टीम है हमारा जो शीर्शनेत्रत है वही तै करता है और भारतियर जनता पार्टी में सभी के लिए स्थान मैं समझती हूँ कि अपड़ना यादव को पार्टी जो है अपनी तरह से जहां भी ऐसे मिलेट करना चाहेगी मैं पार्टी के साथ खड़ी हूँ पार्टी ने जहां भी मुझे इस बार भी राजनीतिक रूप से जहां भी भेजा जो भी कहा मैंने किया है और मैं पार्टी के स पूरे तनमंधन के साथ जुड़ी हुई हूँ लेकिन अपड़ना जी इस मेगा एकसिट पोल को लेकर विपक्ष के भी कई नेताओं से हमारी बात हुई समाजवादी पार्टी की कई सारे पॉलिटीशन से हमने जब इसको लेकर पूछा तो उन्होंने मानने से इंकार कर दिय और उन्होंने कहा कि नहीं यह आकड़ा गलत है और चार तारिक को जब नतीजे आएंगे तो इंडी गठबंदन की सरकार बनीगे तो पार्टी इंडी गठबंदन हमेशा मुझे लगता है कि पपू मेकिंग पे ज़्यादा जो है फोकस करती रही है और आदर्णी प्रधान जनता पार्टी की सरकारे हैं उसमें आप देखेंगे आप एक वरिष्ट पत्रकार हैं आपके पास पूरा सरवे टीम है लोगतंत्र का सबसे इंपॉर्टन स्थम्भ है पत्रकार तो मैं समझती हूं कि सबको यह पता है कि जितनी बाते हमने कई हमने ना किसी जाती के दर्म ना किसी लिंग के आधार पर ना हमने धर्म के आधार पर णा जो है ऑ दान मंतरे आवाशोज ना किसी तरीके बीतबा दिया, और जनता या बात जानती है कितने सारे आप बताईए जो ठंडे बस्ते में चीजें लटकी हुई थी पड़ी हुई थी वहाँ प्रदान मंत्री जी यानि कि विकास के दम पर फिट से सरकार बनने जा रही है बिल्कुल हम लोगों से बातचित करते हैं विकास को लेकर जनता भी अपनी बात रखती है और क कई महिलाएं हैं हम तो सारे लड़कों की बात कर रहे हैं और लड़कों से नहीं मैं समझती हूँ कि यहाँ देश जो है एक ऐसे व्यक्ति के हाथ में है जिसको मैं कह दूँ कि वह युगपुरुष के रूप में उभरा है पूरे विश्य में तो इसमें कोई अतिश योगत नहीं रहेगी और उनका नाम है शी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी तो जो है नरेंद्र मोदी जी के साथ सभी भारतियों का विश्वास है सभी भारतियों का जो है एक तरह से मैं समझती हूँ कि मानसिक जुडाओं है सबका और जो उनका नारा है सबका साथ सबका विकास वो आप पूर्ण रूप से इस पूरे चुनाओं में पूरे कारेकाल में परलिक्षित हुआ है लेकिन अपड़ना जी जब भी अखिलेश यादव से आपके बारे में सवाल पूछा जाता है खाली में आप आजम कर भी गई थी प्रुशार करने के लिए उसके बात में जब वो भी जनसभा को संबोधित कर रहे थे रैली कर रहे थे जब पत्रकार जब भी आपके बारे में उनसे बात्चित करते हैं तो वो कहीं न कहीं जवाब नहीं देते हैं और कहीं का जवाब कहीं और देते हैं तो इसके पीछे आप क्या वज़ा देखती हैं मतलब जब भी आपको लेकर सवाल पूछा जाता अखिलेश याद आपको तो वह हमेशा जवाब देने से बच्टे नजर आते हैं यह बात आप उनसे पूछिए मैं इस पर कुछ नहीं कह सकती है यादी इसका जवाब आप भी नहीं देंगी अच्छा एक ही फैमिली में रहे कर आप बीजेपी में हैं मैं उनकी बात कैसे बोल सकती हो मैं किसी के मन का पढ़ने का काम नहीं कर सकती हो ना अच्छे चलिए यही पता दीजे अभाब अंखिले इशा अःदेff तो कहरे रहा है कि समासवारी पार्टी भारी बहुत के साथ में जीतने जा रहे हैं कि कंघुर्स के साथ में प्रुछ अ faço आसे टैन ते नहीं आप लोग कह रहे हैं 400 पर वो कहरे हैं कि इस बाढर 400 हर जाएंगे दीए लोक्तांत्रिक व्यास्ता है सब्यक्ति अपनी बात जो है पूरी तरह से कह सकते हैं सबका फंडमेंटल अधिकार है पर जो चार जून को होगा वह सबके सामने exit पूल के माध्यम से आप जैसे चैनलों के माध्यम से सबके सामने सभी भारतवासियों के सामने आ रहा है और जो हमारा लक्ष है और जो हमारी सोच है पूरी तरह से धरातल पर उत्री है योगी जी ने भी यहां पर मुख्य मंतरी के होने के साथ साथ प्रधान मंतरी जी का विजन सम्मान और सुरक्षा का विजन पूरे उत्तर प्रदेश में लागू किया है और मैं समझती हूं कि प्रधान मंतरी जी नरेंदर मोदी जी तिबारा प्रधान मंतरी बनने जा रहे हैं इसमें किसी भी प्रकार का डाउट फुलनेस नहीं है किसी भी प्रकार की अतिशियोगती नहीं है जी चीक है तो हभी चार जून का हमको इंतजार करना होगा लेकिन जो एक्जिट पोल में न निज़र आरी है हमारे साथ में जूरने के लिए पढ़ना जी बहुत शुक्रिया आपका